सुप्रीम कोट ने 15 फरवरी 2024 को चुनावी बॉंड स्कीम पर तत्काल प्रभाब से रोक लगा दी थी साथ ही कोट ने SBI से 6 मार्श तक चंदी की जानकारी देने के लिए भी कहा था नवश्कार मैंने दिफॉसदर आप देख रहे हमारे साथ दन्नगरी मीडिया स्टेट बैंक ओफ इंडिया ने सुप्रीम कोट से चुनावी बॉंड की जानकारी देने के लिए 30 जून तक का समय मांगा है सुप्रीम कोट ने पिछले दिनों चुनावी बॉंड स्कीम को रद कर दिया था साथ ही कोट ने SBI को चुनावी बॉंड की जानकारी चुनाव आयोग को देने के लिए कहा था दरसल SBI ये चुनाव बॉंड जारी करता है CGI की बेंच ने 15 फरवरी 2024 को चुनाव बॉंड स्कीम से अनकॉंस्टेंशनल और RTI उलेखन कारार देते हुए ततकाली प्रभाब से रोक लगा दी थी CGI की अध्यक्षिक्ता वाले पांच जजों की बेंच ने SBI को एपरिल 2019 में अब तक मिले चंदी की जानकारी 6 माश तक चुनाव आयोग को देने के लिए कहा था कोट ने चुनाव आयोग से 13 माश तक का जानकारी वेबसाइट पर अप्लोड करने के लिए कहा था लाइव लोग की रिपोर्ट के मताबिक SBI ने अपनी आवेदन में कोट से कहा है कि 12 अप्रेल 2019 से लेकर 15 फरवरी 2024 तक विबिन पार्टियों को चंदे के लिए 22,217 चुनावी बॉंड जारी किये गए थे इसमें बताया जा रहा है कि बॉंड को प्रतेक चरंड के आखरी में अधिकरत शाखाओं द्वारा सील बंद लिफापे में मुंबई मुख्य शाखा में जमाया कराया जाएगा SBI ने कहा है कि दोनों सूचना साइकलों की जानकारी इखटा करने के लिए 44,474 सीटों को डिकॉर्ड किया जाएगा ऐसे में सुप्रीम कोड द्वारा तेट तीन हफते का समय पूरे प्रोसेस के लिए परयाप्त नहीं है मोधी सरकार ने 2018 में चुनावी बॉर्ड स्कीम की शुरुआत की थी इसके तहट कोई भी नागरिक, कमपनी या संस्थान किसी पार्टी को चंदा दे सकता था ये बॉर्ड हजार, दस हजार, एक लाक और एक कर रुपे तक के हो सकते थे खास बात है कि बॉर्ड में चंदा देने वालों का नाम नहीं लिखा जाता है ये चुनावी बॉर्ड SBI की 29 ब्रांचों में मिलते थे ये बॉर्ड साल में चार बार यानि की जन्वरी, एप्रेल, जुलाई और अक्टोबर में जारी किये जाते है इस एक रहा की शाखा में उसकी वेब साइट पर ये ऑनलाइन खरीदा जा सकता है आज के लिए बस इतना ही ऐसी न्यूज अपडेट के लिए बने रहे हमारे चैनल दनगरी मीडिया के साथ धन्यवाद